हेलो दोस्तों, K L POLYTECHNIC के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम लोग last chapter non conventional source of energy पढ़ेंगे। इसके सिलेबस में क्या-क्या पढ़ना है? इंट्रोडक्शन है, कंसेप्ट ऑफ सोलर एनर्जी है, बायोमास एनर्जी है, विंड एनर्जी है, टाइडल एनर्जी है, जियोथर्मल एनर्जी है और माइक्रो हाइडल एनर्जी है, बायोडीजल एनर्जी है। ठीक है, तो हम लोग सबसे पहले चलते हैं non conventional source of energy के इंट्रोडक्शन पे। इंट्रोडक्शन क्या है? ऊर्जा के वह स्रोत जो सामान्यतः आसानी से उपलब्ध नहीं होते हैं, ऊर्जा के अपरंपरागत स्रोत कहलाते हैं। जैसे सौर ऊर्जा, वायु ऊर्जा, बायोमास ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा जिसको हम जियोथर्मल ऊर्जा भी बोलते हैं, ज्वारीय ऊर्जा, जीवाश्म ऊर्जा इत्यादि। अपरंपरागत ऊर्जा का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत सूरज है। Advantage of non conventional energy source. Advantage क्या है इसके, लाभ क्या हैं, उसको हम लोग देखेंगे। बिना किसी खर्च के स्रोत की प्राप्ति हो जाती है, प्रदूषण, प्रदूषण रहित ऊर्जा प्राप्त हो जाती है, ये स्रोत कभी भी समाप्त नहीं होते हैं। डिसएडवांटेज हम लोग देखते हैं कि इसके हानियाँ क्या हैं। इन ऊर्जा के स्रोत की दक्षता कम होती है, इनसे ऊर्जा उत्पन्न करने में लागत अधिक आता है, यह वातावरण पर आधारित होते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं types of non conventional source में। तो इसमें हम देखते हैं कि छह प्रकार का नॉन कन्वेंशनल सोर्स हमारे पास उपलब्ध है, प्रकृति में उपलब्ध है। जैसे सौर ऊर्जा, बायोमास ऊर्जा, वायु ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, माइक्रोहाइड्रल ऊर्जा, बायोडीजल ऊर्जा। अगर इसके बाद हम बात करें सोलर एनर्जी की, तो यह यह विकिरण विद्युतीय चुंबकीय तरंगों के रूप में प्रयोग होता है। जिस किसी वस्तु पर यह तरंगें पड़ती हैं और उसमें अवशोषित होती हैं, उस वस्तु का तापमान बढ़ता है। सौर ऊर्जा एक स्वच्छ, समाप्त न होने वाली, प्रचुर मात्रा में उपलब्ध सर्वव्यापी ऊर्जा है। सौर ऊर्जा का उपयोग प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से किया जा सकता है। प्रत्यक्ष रूप से सौर ऊर्जा का उपयोग कैसे करते हैं? फोटोवोल्टाइक सिस्टम के द्वारा विद्युत में परिवर्तन करके। सौर ऊर्जा का उपयोग ऊष्मीय निकाय में करते हैं, जैसे सोलर कुकर हो गया। अप्रत्यक्ष रूप में सौर ऊर्जा का उपयोग हम विंड एनर्जी के रूप में करते हैं, बायोमास एनर्जी के रूप में करते हैं, हाइड्रो एनर्जी के रूप में करते हैं, ओशिन समुद्री ऊर्जा, फॉसिल एनर्जी, एनर्जी के रूप में करते हैं।
हम्म, और आगे हम देखते हैं सौर ऊर्जा का दोहन करने वाली विभिन्न युक्तियाँ निम्न हैं। सौर ऊर्जा कुकर, सौर ऊर्जा से विद्युत उत्पादन, सौर ऊर्जा के वायु हीटर, सौर ऊर्जा के वाटर हीटर, सौर ऊर्जा बैटरी। यहाँ पर एक हम फ्लो डायग्राम देखते हैं जिस जैसे कि सोलर एनर्जी को हम लोग जनरेशन में किस प्रकार से उपयोग करते हैं। सबसे पहले हम लोग सोलर एनर्जी प्राप्त करते हैं, उसके बाद फोटो से उसका फोटोसिंथेसिस होता है, केमिस्ट्री में एक उसका परिवर्तन होता है समीकरण से, उसके बाद इसको बायोमास एनर्जी में परिवर्तित किया जाता है, फिर हम लोग एनर्जी का जनरेशन प्राप्त कर पाते हैं। अगर हम एडवांटेज की बात करें तो एडवांटेज में सोलर एनर्जी के एडवांटेज में क्या है, पॉल्यूशन फ्री होता है, यह असीमित मात्रा में प्रकृति में उपलब्ध होता है, इसका operating cost and maintenance cost कम होता है, इससे डायरेक्ट विद्युत ऊर्जा उपलब्ध हो जाता है, यह विभिन्न प्रकार से इसका उपयोग किया जाता है, जैसे solar cooker, electricity generation, water heater इत्यादि। डिसएडवांटेज क्या है, इसमें सोलर एनर्जी को कलेक्ट करने के लिए अधिक खर्च आता है, इसकी क्षमता बहुत कम होती है, यह हमेशा उपलब्ध नहीं होता है। सोलर एनर्जी कलेक्ट करने के लिए अधिक स्थान की आवश्यकता होती है। बायोमास एनर्जी की अगर बात की जाए, बायोमास एनर्जी क्या होता है, कार्बनिक पदार्थ को बायोमास एनर्जी कहते हैं जो वृक्ष, पशुओं आदि से प्राप्त होते हैं। हम सौर ऊर्जा से बायोमास ऊर्जा की तुलना कर सकते हैं क्योंकि यह अप्रत्यक्ष रूप से पेड़ों को प्रकाश संश्लेषण द्वारा उगने में मदद करता है। बायोमास स्रोत को तीन प्रकार में बांटा बांटा गया है, खेतों से मिलने वाला बायोमास, वेस्ट के रूप में मिलने वाला बायोमास, तरल के रूप में मिलने वाला बायोमास। उपयोग में आने वाले बायोमास फ्यूल, लकड़ी हो गया, बायोमास, बायोगैस हो गया, चारकोल हो गया, प्रोड्यूसर गैस हो गया, बायोडीजल हो गया। बायोगैस बायोगैस जानवरों के गोबर, मूत्र आदि से प्राप्त किया जाता है। बायोगैस में स्लरी का पीएच 6.5 टू 8.5 होता है। बायोगैस मुख्यतः C H four, C O two, H two, H two S आदि गैसों का मिश्रण होता है। बायोमास का उत्पादन बायोगैस प्लांट में किया जाता है। ठीक है, आगे हम लोग देखते हैं कि बायोमास प्लांट किस प्रकार से होता है। तो यहाँ पर एक फिगर दिखाया गया है जिसमें कि एक इनलेट टैंक है, फ्लोटिंग डैम है, फ्लेक्सिबल बैरिड हाउस है, गैस है, गैस का टैंक है, फिर गैस आउटर है, स्लाइडिंग बेरिंग है, डिगेस्टर चैम्बर है, डिस्चार्ज गेट है, डेमो गाइड सॉफ्ट लगा होता है, ठीक है, मिलाने के लिए गोबर को। उसके बाद हम लोग इसके उपयोग पे आते हैं तो इसका उपयोग कुकिंग, लाइटिंग, हीटिंग और छोटे आईसी इंजनों में किया जाता है। आगे अगर हम देखें विंड एनर्जी के रूप में, तो विंड एनर्जी के रूप में हमको विंड एनर्जी ऊर्जा के अपरंपरागत स्रोतों का एक स्रोत पवन ऊर्जा है। पवन ऊर्जा का उपयोग विद्युत शक्ति के उपजाने में मितव्ययता पूर्वक किया जाता है। इस ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करके पंपिंग द्वारा पानी को उठाया जाता है। पृथ्वी पर पवन ऊर्जा के उपलब्ध स्रोत का अनुमानित मान एक दशमलव छः गुणे दस घाते सात मेगावाट है। पवन ऊर्जा से चालित एक अन्य तंत्र पवन चक्की है। पवन चक्की में सामान्यतः बारह पंखे लगे होते हैं जो हवा से घूमते हैं। पवन चक्की की ऊंचाई लगभग सात मीटर होती है। यह हवा की किसी भी दिशा तथा रफ्तार पर कार्य करते हैं। पवन चक्की से अधिकतम 20 मीटर की गहराई से पानी को निकाला जाता है। डिसएडवांटेज क्या है? बिना किसी खर्च के वायु प्राप्त होती है, हवा कभी खत्म नहीं होती है, मेंटेनेंस कॉस्ट बहुत कम आता है, ईंधन की आवश्यकता नहीं होती है। पवन ऊर्जा एक नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत हैं। डिसएडवांटेज क्या होता है? पवन ऊर्जा घटती बढ़ती रहती है, इनिशियल कॉस्ट अधिक जाता है, ध्वनि प्रदूषण अधिक होता है। आगे देखते हैं पवन पवन चक्की को किस प्रकार से हम लोग यहाँ पर देखते हैं। तो उसमें एक गाइज लगा होता है, एयर फॉइल ब्लेड लगे होते हैं जिस पे एयर पड़ता है और घूमता है, वर्टिकल शाफ्ट लगा होता है, जनरेटर लगा होता है जिससे बिजली का उत्पादन होता है। आगे हम लोग देखते हैं भूतापीय ऊर्जा। भीता भूतापीय ऊर्जा पृथ्वी की ऊपरी सतह से चौबीस से चालीस किलोमीटर के भीतर गहराइयों में गर्म पिघली चट्टानें होती हैं जिन्हें मैग्मा कहते हैं। गर्म मैग्मा ठोस के रूप में प्राप्त हो जाने के बाद इग्नस रॉक कहते हैं। गर्म जल संवहन क्रिया के फलस्वरूप ऊपर उठकर संरंध्र परतों में आता है। गर्म जल के इस जलाशय के ऊपर ढकी हुई ठोस रॉक होती है जो गर्म पानी के इस जलाशय को रोक कर रखती है। सॉलिड रॉक में दरारें पाई जाती हैं जो भूमिगत गर्म जल के लिए छिद्र आकृति का निर्माण प्रदान करती हैं। पृथ्वी में बने इन छिद्रों से होकर भाप का प्रवाह ऊपर तक दरारों के माध्यम से भूतल तक होता है। छिद्रों को वाष्प मुख तथा तप्त चश्मे कहते हैं। भाप का प्रवाह दरारों के माध्यम से पृथ्वी तल पर बने कुआँ तक होता है। इस भाप का उपयोग भू ऊष्मीय शक्ति संयंत्र के लिए होता है। आगे हम देखते हैं कि इसके एडवांटेज क्या हैं। यह भूगर्भ में अनंत काल तक बना रहता है। अन्य स्रोतों की तुलना में यह सस्ता है। भू ऊष्मीय ऊर्जा की हाई हाई ग्रेड हीट अपेक्षाकृत अधिक उपयोगी होता है। डिसएडवांटेज क्या है? भू ऊष्मीय ऊर्जा की खोज करने में बड़े क्षेत्र का दोहन करना पड़ता है, वायु प्रदूषण का खतरा होता है, धन और समय ज़्यादा लगता है, बहुत ज़्यादा पानी या भाप को निकालने से पृथ्वी की सतह धंस जाती है। तो इस प्रकार का डिसएडवांटेज है इसका। आगे हम लोग देखते हैं एक जियोथर्मल एनर्जी, भू ऊष्मीय ऊर्जा को किस प्रकार से प्राप्त किया जाता है। यहाँ पर उसका फिगर दिखाया गया है। इसमें डेप्थ कितना लेते हैं? करीब 300 मीटर, 6000 मीटर पे मैग्मा पाया जाता है। और क्रिस्टलाइन रॉक होता है, परमेबल रॉक्स होता है, हीट फ्लो होता है, बैक फ्लो ऑफ वाटर होता है, वाटर विथ डिसॉल्व गैसेज होती हैं, प्योर वाटर होता है, हॉट स्प्रिंग होता है, बॉइलिंग बिगिंस करके आता है बॉयल। उसके बाद अगर हम एक फ्लो डायग्राम में देखें तो सबसे पहले ड्राई स्टीम जाता है टरबाइन में, टरबाइन जनरेटर को घुमाता है, फिर टरबाइन से जो हमको बाष्प प्राप्त होता है उसको फिर कंडेंसर में डाल दिया जाता है कंडेंस होने के लिए, फिर पंप के माध्यम से उसको ज़मीन में डाल दिया जाता है। इस प्रकार आप देख रहे हैं कि जो भी हमको बाष्प पानी के रूप में मिलता है उसको फिर से हम ज़मीन के अंदर में डाल देते हैं, जिससे पानी की कमी ना होने पाए। आगे देखते हैं माइक्रो हाइडल एनर्जी। सूक्ष्म जल विद्युत ऊर्जा परियोजना एक ऐसी विधि है जिसके द्वारा मितव्ययी रूप से तथा सूक्ष्म जल मात्रा से भी ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है। यह एक दशमलव पाँच मीटर हेड पर भी सफलतापूर्वक कार्य कर सकता है। देखिए क्लासिफिकेशन में, वर्गीकरण में क्या है। पिको हाइड्रो परियोजना पाँच किलोवाट तक, माइक्रो हाइड्रो परियोजना पाँच किलोवाट से सौ किलोवाट तक, मिनी हाइड्रो परियोजना सौ किलोवाट टू एक मेगावाट से तक होता है। लघु हाइड्रो परियोजना एक मेगावाट से पंद्रह मेगावाट तक, मीडियम हाइड्रो परियोजना पंद्रह मेगावाट से एक हज़ार मेगावाट तक, दीर्घ हाइड्रो परियोजना सौ मेगावाट से ऊपर तक का होता है। भारत में अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में यह परियोजना लागू है। यदि जल का हेड निम्न है तो साधारण cross flow turbine, tube turbine व प्रोपेलर टरबाइन का प्रयोग किया जाता है। यदि जल का हेड मध्यम है तो सेमी कपलान टरबाइन अथवा बल्ब टरबाइन का उपयोग किया जाता है। उच्च जल हेड की दशा में कपलान एवं पेल्टन व्हील टरबाइन का उपयोग किया जाता है। आगे हम देखते हैं कि किस प्रकार से माइक्रो हाइडल एनर्जी का प्रोजेक्ट यहाँ पे लगा हुआ है, वो चीज़ दिखाया गया है, जिसमें पेनस्टेक है, फोरबाय है, चैनल है, स्ट्रीम क्रॉसिंग है, सेटिंग है, इनटेक है, स्पिलवे है, पावर हाउस है, वाटर वेयर है। आगे हम देखते हैं बायोडीजल। बायोडीजल का उपयोग डीजल इंजन में ईंधन के रूप में किया जाता है। बायोडीजल का सपिंडन प्रज्वलन इंजनों में वैकल्पिक ईंधन के रूप में किया जाता है। यह पेट्रोलियम, जल एवं बायोडीजल के मिश्रण से तैयार किया जाता है, जैसे B five, B twenty, B hundred E T C. B five का उपयोग पाँच प्रतिशत बायोडीजल की मिलावट, ट्वेंटी परसेंट बायोडीजल तथा हंड्रेड परसेंट बी हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट बायोडीजल की मिलावट होती है। बायोडीजल बी फाइव की को उच्च गति डीजल तेल कहते हैं। बायोडीजल का उत्पादन निम्न वृक्षों के फलों से प्राप्त किया जाता है: जेट्रोफा का रस, सूरजमुखी, तोरी का बीज, ताड़ या खजूर, करंज आदि।
बायोडीजल के भौतिक गुण, इसका विशिष्ट गुरुत्व 0.87 टू 0.89 होता है। 40 डिग्री सेंटीग्रेड पर गति श्यानता कितनी होती है? 3.7 टू 5.8 होता है। सीटेन नंबर छियालीस से सत्तर होता है। उस उच्च उष्मक मान सोल सोलह हज़ार नौ सौ अट्ठाईस से सत्रह हज़ार नौ सौ छियानवे होता है। सल्फर कितना होता है? Zero point zero zero two four. Cloud point कितना होता है? Eleven to sixteen. Pour point पंद्रह से तेरह। एप्लीकेशन हाइड्रोकार्बन उत्पन्न नहीं होता है, सल्फर का उत्पादन नहीं होता है, प्रदूषण रहित होता है, यह पर्यावरण अनुकूल होता है। ठीक है, टाइडल एनर्जी की बात करते हैं। टाइडल एनर्जी समुद्र के पानी में ज्वार एवं भाटा के अंतर के परिणाम स्वरूप समुद्र, समुद्री ज्वार ऊर्जा उत्पन्न होती है। ज्वार के कारण पानी को स्थिति ऊर्जा अधिक हो जाती है। यह स्थिति ऊर्जा ही समुद्री ज्वारीय ऊर्जा कहलाता है। एक चंद्र दिवस प्रायः चौबीस दशमलव आठ तीन घंटों का होता है। इस काल में पानी अपने सतह से दो बार उठता और दो बार गिरता है। उच्च ज्वार एवं निम्न ज्वार के मध्य छः दशमलव जीरो सात घंटे का अंतराल होता है। यह चंद्रमा की गति पर निर्भर करता है। कंपोनेंट ऑफ टाइडल एनर्जी, बाँध होता है, जलकपाट होता है, पावर हाउस होता है। मतलब तीन ही प्रकार के कंपोनेंट पाए जाते हैं पावर हाउस में टाइडल एनर्जी के जनरेशन में। बाँध क्या होता है? बाँध का मूल कार्य जल के शीर्ष को उत्पन्न करना, परंतु इसके साथ इसका कार्य जल भंडारण का भी होता है। जल कपाट मार्ग, जल कपाट मार्ग का उपयोग बैराज में ऊर्ध्वाधर उठने वाले समान दरवाजों का उपयोग किया जाता है। पुराने निर्माण में फ्लैट गेट का उपयोग किया जाता है। पावर हाउस वह स्थान जहाँ टरबाइन विद्युत जनित एक दूसरी युक्तियाँ लगी होती हैं। जितना संभव हो पावर हाउस एवं जल कपाट मार्ग को बाँध से सीधे संपर्क में रखना चाहिए। इस प्रकार से एक आ, दिखाया गया है कि किस प्रकार से एक समुद्र के एक सिरे पर एक हमको बाँध बनाया जाता बाँध बनाया जाता है, फिर उसमें टाइडल बेसिन होता है, स्लुइस गेट होता है, डैम होता है, टरबाइन जनरेटर सेट होता है, पावर हाउस जिसको बोलते हैं। तो इस प्रकार से आपको non conventional source of energy में इतने ही टॉपिक पढ़ने होते हैं और इतने टॉपिक में आपका ये पूरा पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। तो मैं आपसे आशा करता हूँ कि इस चैप्टर को अच्छे से नोट्स बनाएंगे। नोट्स बनाने के बाद इसको आप लोग अच्छे से अच्छा तैयारी कर पाएंगे। तो जहाँ तक उम्मीद करते हैं कि आज आप लोगों का सिलेबस पूरा कंप्लीट हो गया है। कंप्लीट होने के बाद आप लोगों को कुछ पेपर भी कराया जा रहा है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, पॉलिटेक्निक कैप्सूल चैनल पर भी ये शुरू से एक बार रिवीजन का कार्यक्रम शुरू है, तो उसको भी आप लोग देखते रहिए पॉलिटेक्निक कैप्सूल चैनल को। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। आगे पेपर कराया जाएगा तब आपको बताया जाएगा कि किस प्रकार से पेपर एग्ज़ाम में आता है और आपको किस प्रकार से सॉल्व करना होता है। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.